तो कैसे आप लोग और हमार लाइब आवे के रीजान आप सब के पता रहा है आप सब के पता भी रहा है कि हमनी के सिम्ला में सूट करत रहनी है जाएगो बहुत बड़ा पुर्जेक्ट के सारी विया की हिंदी घाना गे आज सब कोई अपना घर लोटा ला तो हम कले रहनी है सब से कि हम रात के लाइब अपन टाइम कलोशा है आप सब के बीच में हमला बानी है और सबसे बड़ा चीज से हमरा सात है हमार भाई मनीश जी अमीद जी गोलु डमू मनू और दरगोलु जी है अब भाई लोग बाई लाइब के आप सब ज्यादा से ज्यादा से शेर करी जाए ऐसे कि हम अपना पेश से लाइब है बहुत सारा बात करें के बाई आप सबसे तो सबसे बड़ा चीज बाई कि हमने के भोजपूरी खाती और जिक्रा का भोजपूरी के लिए बहुत बड़ा बड़े भाई जेकरा समनी के कुछ सिखनी जा जेकरा से भोजपुरी के हमरा नियान उतमाम विवा राइटर जेकी नया नया लिखाता हुश्याम भाईया से कुछ ना कुछ सिखले रहे और अचानक यह तरह के एको शॉक्ट होला ना वह टाइप के लागल जब सुननी जाता ह और क्योंके मौत पे राजनीत कई जाओ क्योंके मौत पे राजनीत खेला जाओ कि यह नहीं कि यह वह नहीं किये कुछ ऐसे हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में नीच लोग हैं मैं उनका नाम लेना पुसंद नहीं करता हूँ अभी आप सब को पता था कि हम पे फैयार भी मैं किये हूँ अगर मान लीजिए खेशारी भीया लाइव आये और लाइव आके उन्होंने बस यहीं बोला कि मेरा भाई अपने भाई को खो दिये हैं और मुझे इस चीज का बहुत दुख था मैं तो लाइव उनके सांथ था और मैं देखा था हूँ आँ कि स्थितिया कि अर्ली मॉर्निंग भाईया सूट से रात बर सूट चला था सुबह में आये उसके बाद फिर हम लोगों को निकलना था लेकिन हम लोग को जब पता चला कि श्याम भया को लेके गोरकपूर जा रहे हैं लोग तो लोग गोरकपूर लेके किसी प्राइवेट होस्पिटल मे सब्च साथ सब्सक्राइब लेके जा रहे थे तो फिर हम लोगों से बात हुई विवेक भीया को भाय बोले तो हम लोगों ने योगी जी कर पी इसू को फून लगा है अभिशेक भाई को अभिशेक जी ने बहुत मेहनत भी किया और अ कगहीं सब मुझे ऑस्पीटल architecture अगर है उद्धा सामने के देखल बात था लेकिन यह पराज नीती हो रहा है कि खेसारी जी खेसारी लाल जादो चाहते तो बचा लेते खेसारी लाल जादो ने कुछ नहीं किया वे चूती है इंसान तुम कितने गिर सकते हो अपने इस्टाइडम के लिए अपने नाम के कभी बोलते हो कि तुम्हारे लोग गाली देंगे तुम्हारी मान सीखता पर अपसोस हो रही है बोल गया हो कि भाया ने बोला था उस लाई में कि मैं अपने सगे भाई से ज्यादा मानता था स्याम देहाती को और यह सत्य है हमारे लिए जब हम लोग के कलाकार हो जाते हैं ह लोग सबके लिए जीने लगते तो हमारे लिए फैमली और परिवार मायने नहीं रखता है इसलिए नहीं रखता है कि हमनी के परिवार के लोग हमनी के जनम देले बढ़ें लेकिन अगर हमनी के बुरा वक्त में हमनी के संगे अगर कंधा से कंधा को मिला के चलल बतू हमनी के स सबसे ज्यादा कीमती होला क्यों को पूरा जाहिर भा कि राम जी चाहिर रहों सबके पदाबाद राम लक्षमर भरत shaped चाहर भाई थे लेकिन तीनों भाईयों से किसी के सिने में राम नहीं बस थे बसते तु तो हन्मान के सींहें तो बाते वो नहीं है, बाते यहां पर यह है कि जिसको इनसान प्यार करता है, जिसको इनसान मानता है ना, और कहा तड़ा कि लाइब में घड़ी आली आंसु गिरा रहा है कि सारी लाल जादो, वो तो लाइब में बोलते बोलते भाईया के आंक से आंसु गिर गया है, उसके अब ने ऐसे पात मैं हम लोग कैसे संबाले हूं इसंसान को और इसको भी तुम मुझे लगता है उमीद करते हैं तो मैरे सोच की जार की इसको मजाकिल होगे तो खरा से कोण उपार्क नहीं थे पड़े वाला है कि हम लोग काम करते हैं हम लोग साथ रहते हैं और मैं बस यह दावे के साथ बोलता कि उससे बेटर हमारे भोच पूरी इंडस्टी में कोई होएं नहीं सकता है उस इंसान के लिए तू बोल दो हो कि धननरजय मिष्या को क्या कि या की है तुम वह चला हिं पहु इस दुनिया में नहीं है और तुम बोलते हो कि दनन्हें मिश्रा के लिए क्या क्यों मुझे उमीद है कि तुम पता करोगे कि दननजें भेया का का परिवार कहां रहता है, और मुझे भरोशा है अगर तुमको लाइवाने की ज़रुवत है तुम अपने बेटे के IT से लाइवाति हो पुलटी पाने के लिए तुम अपने आईडी से क्यों नहीं लाई बाते हो बोलते हो कि ब्लोग कर दिया गया है और उसी आईडी से लिक रहे हो कि मेरे तुम चम्चे गाली देंगे इस टाटम पाने के लिए इतना गिर जाओगे कि किसी की मोत में रजनीत करोगे तुम इतना भी नीचे मत गिर जाओ ना और बोलते हो कि सगे भाई के लिए सगे भाई के लिए इतना खिसारी लाल जादव कर दिया उतना तुम जिंदगी में नहीं कर पाओगे एक तुम्हारा भाई को लाइब देखे तुम्हारे भाई को दारूपी के डरामा कर रहा था नो टं कि तुम यह नहीं आपने भाई को करते हो और उस इनसान को बोल रहे हो कि तुम तुम अपने भाईयों को सपते हो सदृ पर में पनवलuvoता है उटोंन होज इस इंसान प्योंगली उठाते हो उस इंसान को नीचे दिखाते हो जिस इंसान ने कभी किसी को गर समझाई नहीं है तुमको इतना चर्वी चड़ गया है कि तुम किसी से मन्नत तो नहीं मांगे हो ना कि भजपूरी इंडस्ट्री में कोई ऐसी उथल उथल हो कोई घटना तुम किससी को अपनी दूख समयनदना अपना व्यक्त करें तो तुम लाही भाकि अपनी डरामा करो गें हमगे अर्षि और मरी ही बात हुई थी समर्जी से भी की आदव दो से बसे तुमारी ही बात हुई थी जूटे फरेख नो टंकी बाज है मारा स्थित्व क्या है अगर तुम्हारा अस्तित्व इतना ही होता, अब इतना तुम कितने दूद के धूले हुए हो, कि तुम्हारे बेटे को जेल में करवा दी, तुम कितने सही हो, एक लड़की ने तुम्हारी वाट लगा दी पूरे इजद की, और तुम बात कर रहे हो इजद परतिष्ठा की, तुम् एक लड़की ने तुम्हारा उपर से लेके नीचे तक सब कुछ खतम कर दिया, फिर भी तुमको समझ में नहीं आ रहा है, परतिस्ठीत बन रहे हो, उतना ही बोलो, आदमी सान्त है, अपना काम कर रहा है, किसी के मौत में मजाक उड़ा रहे हो, थोड़ा सा भी तो सर्म करो य आठी और स्याम देहाती जी बहुत खेषारी-विया को मानते थे जहें खेसारी-विया भी मानते थे, बहुत ज्यादा, इस सब चीजए भोलने की नहीं है, उनके देठ होने की 5 दिन पहले के मोटो नहीं था लेकिन ये बातें तुम भुलवा रहे हों और कियो नहीं क्यों मजाग बना रहे हो तुमारा सागा भाई रहता हैं सागा भाई दो इतना नहीं रहते इतना द्याती । तुमारा वुझूद वही हैं तुम कुछ नहीं कर पाओगे तुम जीन्दिगी भर तुम फ्रिन जातों कर नinh bands नहीं के निहाते kg ॥ और तुमसे कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि उसका ब्यक्तित्त जो है ना उसके ब्यक्तित्तों की पूजा होती है, और इंसान को अपना इंसानियत नहीं भूलना चाहिए, तुम्हारे लिए कौन ऐसा लोग है, तुम्हारे साथ खड़ा, अब ठीक से रहा, अपन काम करें तुम्हारे इतना सोच गीर जाएगा, अब तुम्हारे लिए कि कैसा बोल रहा हो कि कोई सीनेमा हीट नहीं हुए हम ऑक्सिजन है, हाइड्रोजन है, कार्बन डाइक साइड है, तुह ही बड़ा भजपरी का अक्सिजन है, तुन नहीं खाता सीनेमा हीट निखे भई, तीन स शिर्प गालिया इंगालिया पढ़ रही, थोड़ा भी तो समझो और ब्रामण तुम हो और मैं भी हूँ, एक ब्रामण कखुल को तुम नास कर दी है, इजत परतिष्टा के धाजिया उड़ा दिया हूँ, बोलते हो कि ब्रामण हूँ, किस एंगल से तुम ब्रामण लगते को हीट कराने के चकर में लगो कौन दुनिया तुमसे पूछने जा रहा है भाई तुम अपने बेटे को बना दो सलमान खान के साथ सीने में बना दो किसी को प्रॉब्लम है कराओ हीट दूसरे को चकर में कियो पड़े हो भाई कि अधिमी नखन बोला चूप चाहए बाड़े हम निगे खुदे इतना सादमा में बानिया सला कि दूदीन पताना चाला हमने कि दूदीन कतना कश्ट में और दूख में कोई से समय निकल गई जितना लोग संगे रही जब इतना कश्ट वाई और हम लोगों ने जितना प्रिय करना था अगर पैसे से बचाना होता अगर श्याम भया को तो कब के हम लोग बचा लिये होते हैं लेकिन पैसे माइने नहीं रखते हैं अब तो यह बुजाता कि रुपया पैसा कुछ नमवत के सामने कुछ नहीं है और यह पुरी पुरा जग जाहिर बा और आज मैंने स्याम स्याम भया के बतिजा की इंटर्व्यू देखनी है वो खुद लड़का बोल दाया कि खेसारी भया का बहुत होनाया था और सचाही बात यह बात कि उनका के मेडिकल कॉलेज और हस्पीटल रह जाओना मेडमिट करा वाल गई जो जो जोगी जी के पी एसो हैं अभी से एक भ संबर हम लोग को मिला अभिशेक भाईया दिया और फिर अनील जी आके अनील जी चेक अप किये उसके बाद हाँ यह सत है कि बेट खाली नहीं था बेट के लिए बाते चली रही थी लेकिन सैम भया के पास उतना समय नहीं था लेकिन इस पर भी तुम मजाक बना रहे हो क्या उनका भतीजा जूट बोलेगा है है हम लोग उस दिन पूरे सुटिंग कैंसिल करके हम लोग होटल से बैठके चारो तरफ इधर बिक्की भहिया को भाईया ने फोन किया भेजे आजात भी आ गया कभी जी को हम लोगों ने फोन किया फिर उन्होंने निरहू भाईया से फोन है तुमारा कोई अस्तित्व है कि नहीं तुमारा जमीर मर गया है थीत होने के लिए कुछ भी करो गया और तुम अपने पागल भाई को पहले समझा दो कि दारूपी के जो लाई बाता है ना हूं यहां करता है पागलों की तरह की काट देंगे फेक देंगे तो पहले अपन देखो अपने में कि कितने छेद हैं दूसरे को छेद देखने से पहले दूसरे को निहारने से पहले अपने में देखो कि क्या क्या तुम क्या क्या करके यहां तक आए हो कि तुम क्या बात करोगे अगर तुम्हें इतनी इंसानियत होगी तो अभी भी पैसे रखे होगे तेर दो लाग रुपिया दो लाग डाई मदद कर तो हम लोग खुशी से तुम्हारा पोस्ट डालेंगे कि राज कुमार जी ने विश्याम भया को बचे को बीबी को उनको पढ़ने के लिए इतना सहता किया हम लोग तो कर रहे हैं तुम करो तुम करके हम लोग को स्क्रीन सोट नहीं डालेंगे तो फिर बोलना दोगल करने की जहां बात आएगी कि तुम क्या किये हो भुश्पुरी के लिए किसको सपोर्ट किये हो जो इनसान हमेशा से दुसरे के लिए करता रहा है उसकी टांगे खीजने पर लगे होती हूं तुमारा वजूद यही है तुम तुम बिल्कुल ही तुमारा अस्तित्व और जम पूरी इंड़स्ट्री जानती है, कि खेसारी रह जादो कैसा इंसान है, यह तुमको बताने की जरूरत नहीं है, और किसी के गिराने से इंसान नहीं गिरता है, जब लोग ये लोग इग्नोर नहीं कर देंगे, जब तक ये लोग जो दर्सक है ना, ये लोग जब तक अपने नजरों में गिरा नहीं देंगे किसी को, कोई नहीं गिरा सकता है, तुम्हारे जैसे रोट्चाप लोग तो ऐसे भी कुछ नहीं कर पाएंगे, लेकिन मजबूर कर दिये तुम, तुमने मजबूर कर दिया था लाइब आने के लिए सब लोगो, तुमको अच्छा लगता है य मने कहतना, वो इंसन बितत हुई, वो परिवार के कना कष्ठ होथ हुई, चा कप ऐस रगत के लिए लोगोना कर दिये, छने को लनस्वार कक्षा है, तुम जानते हैं, तुम भी जानते हो, गित लिखे ए कुई क्या कर सकता है, लेकिन फिर भी तुम बोल रहे हो कि धनभी ज तुम्हें अगर थोड़ा सा भी इंसानियत होगा तो पूछना कि धनांजे भया का फैमिली कहां रहता है मुझे उमीद है अगर तुम सचाही से पता करोगे तुम पता यहीं चलेगा कि सारी राल जादों के गर में पुरा एक फ्लैट उन लोगों के लिए दिया गया है रहते किसी को कि अपना घर देदेगा रहने के लिए और उनके साथ कंदे में कंदे मिला के चलने के लिए तो तुम क्या इंसानियत की बात करो गया अर गुस्सा आता है और आप एक परतिश्थित व्यक्ति थे आपको हम लोग समान करते थे आपने भोश्पूरी के लिए बहुत क कुछ किया था लेकिन ऐसा आप चाह आपको हो गया है कि आप बार बार यह सब चीजे कर रहे हो यह सब चीजे अच्छी नहीं है और सिर्फ किसी एक इनसान को टार्गेट करना यह गलत चीज़े और यह हम लोग परदास्त नहीं करेंगे क्योंकि हम उनके साथ रहते हैं और लोग करते हैं हम जानते हैं कि भहिया कैसे इंसान हैं believingוכ हुआ जो दुसरे अगी जीता है दुसरे के लिए सोचता है उसको आप हमयचे गिराने में लगे है कॉन होगा वैसा इंसान यार जो किसी किसी फोजे की घर के बेटे कोको गोद लेले। कौन वैसा इंचान होगा किसी अभी तुमको पता होगा पिछले साल लॉकडाउन में कितना हम लोगों ने चारो तरफ उनके खेसारी फांडरेशन से हम लोगों ने काम किया था हर गरीबों को तुब ये सब चीजे बताने की नहीं होती है हम लोग करते हैं तो कभी गिनाने के करते हैं हम लोग क्ले खेंशन डेशन लेकिन तुम इसमें कुछ करते हो नहीं और तुम लाइव आके लबी- 끝ilan allergies आपना अग तुम्हारे छोडने ना करने से किसी आने जाने से किसी की जिंदगी खतम नहीं होती है तुम अपना काम पे ध्यान दो और अपना इस्टाइडम पाने के लिए अपना पॉपुलर्टी करने के लिए अपने बेटे के आईडी से लाई बात देओ कि जादे लोग देखेंगे किसी के मौत में भी मजाक अगर कोई उड़ाना हो तो तुम से सिखे यार लोग कितने दर्ट मैं हैं हमेशा हमलोग हमेशा हमलोग हसने बोलने वाले इंसान हैं हर दूख की घड़ीओंएं हम हमेशा मुश्कुराते रहते हैं लेकिन जय से याम भाहया को खोय हैं हम लोग एक सदमा सा लग गया है और Baptist एkal लाइब का और किसी के दूख का मजाक नहीं उड़ा दे तुम। अगर कोई इनसान लाइब आया और बोलने के लिए तो रोने रो रहा है कोई इनसान। तुम बोल रहे हो कि घड़ी आली आशु गिरा रहा है। तुम्हारी सोच यही है, तुम्हारी मनसिक्ता यही है। तो धेर उत ना करेके और पाप के घड़ा भरे लाता, फाटे लाइब आई तरह बताबा। और तुम बोल रहे हो कि भगवाण। तुम कहते मेरे कहते तुम कहां आईगे। ना आईगे। खटने मारने की बात नहीं है। और हम लोग एक कलाकार हैं। और कलाकार कभू लड़ाई जगड़ा ना करत। और हमनी के फ्रेम से धुरूस ही हमनी के रखल भगवाण। तो आप लोग किसी को गाली गलोज मत दिजिए, गाली मत दिजिए किसी को भी। जो भी है उनकी महा बहने हम लोगों के महा बहन है। हमनी क्यातना मुल्ख निखी जा कि आराणियन माई बहन की के गारी देवे लागी जाए। जाया है से कि हमनी की इंसानियत जिंदा बहा और हमनी की जमीर जिंदा बहा। अपनी के माई बाव भूई निगन सी खईले, इलाई दारू पिखे आके और उल्टा पूल्टा के उल्टा के उल्टा के बोली उगरा के सिखाई, यह सब चीजे नहीं है, और किसी की मौत पर राजनी तियार कितने गंदे इंसान है, ग्रांबन का ये काम नहीं है यार, तुम पातिक में कहां से आ गई, जाती की बात करते हो कि वो जादो है, तो जादो हो को ये हो गया, तो वो नान जाते है, यह सब दोगा नहीं देता है, यह सब अच्छी चीजे नहीं हैं